Hello guys, current affairs funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और आज के इस वीडियो सेशन में हम 20 अप्रैल तक के सभी इंपॉर्टेंट current affairs कवर करने वाले हैं। हमेशा की तरह आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, आज भी आपको काफ़ी कुछ जानने के लिए मिलेगा। साथ ही गाइस, इस सेशन को शुरू करने से पहले आप सभी को बताना चाहूँगा, यदि आप हमारी daily current affairs PDF, weekly PDF, monthly PDF और हर महीने के banking and economic awareness PDF चाहते हैं तो current affairs funda का वन ईयर मेंबरशिप प्लान आप ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या फिर फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा। आपको बता दें, इस वन ईयर मेंबरशिप प्लान के तहत जितना भी हमारा पीडीएफ कंटेंट है वो हम आपको एक साल तक के लिए प्रोवाइड कराते हैं, जिसे आप डाउनलोड कर सकते हैं, प्रिंट आउट भी निकलवा सकते हैं। और आपको इस वन ईयर मेंबरशिप प्लान के तहत कैटेगरी वाइज क्विज भी हम प्रोवाइड कराते हैं। तो एक बार अगर आप हमारे current affairs पढ़ लेते हैं, उसके बाद फिर कैटेगरी वाइज क्विज अटैम्प्ट करते हैं, तो यकीन मानिए आपका current affairs सेक्शन काफ़ी मजबूत हो जाएगा। साथ ही आपको बता दें कि कुछ टेक्निकल कारणों से गूगल प्ले स्टोर पर हमारी current affairs funda ऐप आपको शो नहीं हो रही होगी, तो उसका एक अल्टरनेटिव भी है। लिंक आप देख भी पा रहे हैं और ये लिंक हम हमने आपको कमेंट बॉक्स में या फिर डिस्क्रिप्शन में दिया भी है, उस पर क्लिक कीजिए और वहाँ से आप कोर्स बाय कर सकते हैं और हमारी इस ऐप को भी डाउनलोड कर सकते हैं। हंड्रेड परसेंट सेफ है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है और कंप्लीट हमारा स्टडी मटेरियल आप डाउनलोड कर सकते हैं। कोई भी अगर आपका डाउट होगा तो प्लीज़ आप कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की। आगे बढ़ने से पहले आज का क्वेश्चन देख लेते हैं, इसका आंसर आपको अभी कमेंट बॉक्स में करना है। Where is Athirappilly waterfalls? Athirappilly जलप्रपात कहाँ है? ऑप्शन देखते हैं, केरल, कर्नाटक, तेलंगाना या फिर आंध्र प्रदेश। तो जल्दी से आप आंसर कर दीजिए, फिर हम आगे बढ़ते हैं। और इसी तरह क्वेश्चन यदि आप प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो हमें टेलीग्राम पर जरूर ज्वाइन करें। current affairs funda नाम से हमारा टेलीग्राम चैनल है। Who has been appointed as the next chief of the Indian Naval Staff? भारतीय नौसेना स्टाफ के अगले प्रमुख के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन सी है, दिनेश कुमार त्रिपाठी। आपको जानना चाहिए, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने वाइस एडमिरल दिनेश कुमार त्रिपाठी, जो कि फिलहाल नेवल स्टाफ के वाइस चीफ हैं, इन्हें next chief of the naval staff नियुक्त किया है 30 अप्रैल 2024 से। आपको बता दें, फिलहाल जो चीफ ऑफ नेवल स्टाफ हैं एडमिरल आर हरि कुमार, ये 30 अप्रैल को रिटायर हो रहे हैं। Which branch of the armed forces did Dalip Singh Majithia, who passed recently, serve in? Dalip Singh Majithia, जिनका हाल में निधन हो गया, सशस्त्र बलों की किस शाखा में कार्यरत थे? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा, इंडियन एयरफोर्स। आपको जानना चाहिए, oldest living pilot of the Indian Air Force squadron leader Dalip Singh Majithia, इनका हाल ही में 103 की एज में निधन हो गया उत्तराखंड में। और इन्होंने इंडियन एयरफोर्स की जो वॉलेंट को ज्वाइन किया था 1940 में वॉलंटियर रिजर्व के तौर पर वर्ल्ड वॉर सेकंड के दौरान, और इनको मासी के नाम से भी जानते थे।
एक और ऑबिचुरी देख लेते हैं। सुरभजीत जेवैली बलदेव, जो कि जाने माने साउथ अफ्रीकन सिंगर रहे हैं इंडियन ओरिजिन के, इनका भी 66 की एज में निधन हो गया है। इन्हें बैरी बलदेव के नाम से भी जाना जाता था। Where was the successful flight test of the indigenous technology cruise missile ITCM conducted by the DRDO? DRDO द्वारा स्वदेशी प्रौद्योगिकी क्रूज मिसाइल का सफल उड़ान परीक्षण कहाँ किया गया? सही आंसर ऑप्शन ए है चांदीपुर, उड़ीसा। देखिए defence research and development organisation यानी कि डीआरडीओ ने indigenous technology cruise missile ITCM इसका सफल परीक्षण किया है इंटीग्रेटेड टेस्ट रेंज चांदीपुर से, जो कि उड़ीसा कोस्ट पर स्थित है। और इसके तहत जो हमारी इंडिजीनियस प्रोपल्शन सिस्टम डेवलप किया गया है gas turbine research establishment Bengaluru द्वारा, तो उसकी एक परफॉर्मेंस की भी यहाँ पर टेस्टिंग हुई है। आपको बता दें इस मिसाइल को डेवलप किया है Bengaluru based DRDO laboratory aeronautical development establishment ने। What is the new position of electronics exports in India's export ranking as of the financial year ended March 31st, 2024? इकतीस मार्च 2024 को समाप्त वित्तीय वर्ष के अनुसार भारत इलेक्ट्रॉनिक्स निर्यात के मामले में किस स्थान पर है? सही आंसर ऑप्शन सी है फिफ्थ लार्जेस्ट एक्सपोर्टर। देखिए भारत से मोबाइल फ़ोन का एक्सपोर्ट्स जो है काफ़ी बड़ा है, खास करके एप्पल का। इसी वजह से जो इलेक्ट्रॉनिक्स एक्सपोर्ट है भारत से, ठीक है, उसमें भारत एक पोजीशन ऊपर पहुंच गया है और फिफ्थ लार्जेस्ट एक्सपोर्ट बन गया अगर हम इलेक्ट्रॉनिक्स की बात करें। 29.1 बिलियन यूएस डॉलर का जो है माल हमने इलेक्ट्रॉनिक्स एक्सपोर्ट किया है। और पहले इस मामले में पहले नंबर पर आता था एक्सपोर्ट के मामले में जो ड्रग एंड फार्मास्यूटिकल्स रहते थे, जिनकी वैल्यू 27.8 बिलियन यूएस डॉलर की रही, ठीक है, इकतीस मार्च 2024 तक, लेकिन अब ये दूसरे नंबर पर आ गया है। डिपार्टमेंट डिपार्टमेंट ऑफ कॉमर्स की माने तो जो एक्सपो एक्सपोर्ट है इसका, हमारा इलेक्ट्रॉनिक्स का जो एक्सपोर्ट है ये 24% से ग्रो किया है, है ना। और ये फास्टेस्ट ग्रोइंग एक्सपोर्ट कैटेगरी भी रही है अगर हम टॉप 10 एक्सपोर्ट में जो कंपोनेंट्स हैं उनमें देखें। तमिलनाडु लार्जेस्ट एक्सपोर्टर रहा इलेक्ट्रॉनिक्स गुड का, इसने 9.56 बिलियन यूएस डॉलर तक का एक्सपोर्ट किया है 2023-24 में। मोबाइल फ़ोन एक्सपोर्ट जो है लगभग 38% की वृद्धि इसमें देखने के लिए गई है, देखने के लिए मिली है लास्ट ईयर, और इसकी वैल्यू पहुंच गई 15.5 बिलियन यूएस डॉलर की। जो हमारा टोटल इलेक्ट्रॉनिक्स एक्सपोर्ट्स है उसमें तिरपन प्रतिशत मोबाइल फ़ोन का जो है शेयर है। और आपको बता दें इंडिया सेकेंड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है मोबाइल फ़ोन्स का। According to the report by PhD Chamber of Commerce and Industry, what is the projected size of the Indian economy by 2047? PhD Chamber of Commerce and Industry की रिपोर्ट के अनुसार दो हज़ार सैंतालीस तक भारतीय अर्थव्यवस्था कितने ट्रिलियन हो जाएगी? सही आंसर ऑप्शन सी है 34.7 ट्रिलियन यूएस डॉलर।
देखिए जो ये PhD chamber of commerce and industry है, पीएचडीसीसीआई, इन्होंने विकसित भारत एट 2047 इस रिपोर्ट में कहा है कि इंडियन इकोनॉमी का जो साइज है दो हज़ार सैंतालीस तक 34.7 ट्रिलियन यूएस डॉलर का हो जाएगा और पर कैपिटा इनकम हो जाएगी 21,000 यूएस डॉलर की। रिपोर्ट में ये बताया है कि जो एग्रीकल्चर का शेयर है हमारी जीडीपी में वो 12% तक जो है नीचे आ जाएगा फिस्कल फिस्कल ईयर 47 तक। फिलहाल कितना है? 20% है। और जो इंडस्ट्री का शेयर है वो बढ़ जाएगा हमारी जीडीपी में, छब्बीस प्रतिशत से बढ़कर चौंतीस प्रतिशत हो जाएगा। जो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर का जो शेयर है वो भी 16 से 25 प्रतिशत बढ़ जाएगा दो हज़ार तेईस से दो हज़ार सैंतालीस तक के बीच में। सर्विस का जो कंट्रीब्यूशन है हमारी जीडीपी में वो उतना ही रहने वाला है, चौवन प्रतिशत ही रहने वाला है फिस्कल फोर्टी सेवन तक। इंडिया का जो एक्सपोर्ट है ये टेन ट्रिलियन यूएस डॉलर पहुंच जाएगा दो हज़ार सैंतालीस तक और जो एक्सपोर्ट है हमारा, ठीक है, वो जीडीपी में उसका शेयर कितना हो जाएगा? तीस प्रतिशत हो जाएगा दो हज़ार सैंतालीस तक। फिलहाल कितना है? इक्कीस प्रतिशत। What is the amount of the monetary penalty imposed by the RBI on Rajdhani Nagar Sahakari Bank Limited Lucknow? Rajdhani Nagar Sahakari bank limited Lucknow पर आरबीआई द्वारा कितना मौद्रिक दंड लगाया गया है? सही आंसर ऑप्शन सी है फाइव लाख रुपीस। देखिए रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने फाइव लाख रुपीस की मॉनेटरी पेनल्टी लगाई है राजधानी नगर सहकारी बैंक लिमिटेड लखनऊ पर। आरबीआई ने 43.30 लाख रुपीस की मॉनेटरी पेनल्टी लगाई है राजकोट नागरिक सहकारी बैंक लिमिटेड राजकोट पर। आरबीआई ने फाइव लाख रुपीस की मॉनेटरी पेनल्टी लगाई है जिला सहकारी बैंक लिमिटेड गढ़वाल कोटद्वार उत्तराखंड पर। आरबीआई ने दो लाख रुपए की मॉनेटरी पेनल्टी लगाई है district cooperative bank limited Dehradun Uttarakhand पर। और आरबीआई ने पाँच लाख रुपए की मॉनेटरी पेनल्टी लगाई है Kangra cooperative bank limited new Delhi पर। What was the percentage increase in funding raised by Indian fintech startups from quarter four of 2023 to quarter first of calendar year 2024? देखिए जो 2023 का फोर्थ क्वार्टर है और जो कैलेंडर ईयर 2024 का फर्स्ट क्वार्टर है, यहाँ तक भारतीय फिनटेक स्टार्टअप द्वारा जुटाई गई फंडिंग में कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई है? सही आंसर ऑप्शन है 59 परसेंट, उनसठ प्रतिशत। देखिए ट्रैक्शन जियो क्वार्टरली रिपोर्ट जो कि ट्रैक्शन द्वारा जारी की जाती है, इन्होंने कहा है कि जो फर्स्ट क्वार्टर है हमारे कैलेंडर ईयर 2024 का, इसमें इंडियन फिनटेक स्टार्टअप्स ने 550.8 मिलियन यूएस डॉलर की जो है फंडिंग रेस की है और 33 डील्स यहाँ पर हुई हैं और 59 परसेंट इंक्रीज देखने के मिला है। यदि हम जो 2023 का फोर्थ क्वार्टर था उसमें जो फंडिंग मिली थी उससे कंपेयर करें, उस वक्त हमें तीन सौ छियालीस दशमलव सात मिलियन यूएस डॉलर की फंडिंग मिली थी। इंडिया तीसरे नंबर पर है, हम फिनटेक फंडिंग की बात करें, यूएस पहले नंबर पर है, फिर चाइना है और बेंगलुरु कर्नाटक ये फिनटेक फंडिंग प्राप्त करने में टॉप पर रहा है अगर हम 2024 के फर्स्ट क्वार्टर की बात करें। उसके बाद फिर मुंबई, महाराष्ट्र, हैदराबाद एंड तेलंगाना।
Which medal will be upgraded to silver for Aishwarya Mishra due to Farida Solieva's disqualification? Farida Solieva की अयोग्यता के कारण ऐश्वर्या मिश्रा के लिए कौन सा पदक रजत में अपग्रेड किया जाएगा? सही आंसर ऑप्शन ए है 400 मीटर। देखिए ऐश्वर्या मिश्रा का जो 400 मीटर का ब्रॉन्ज मेडल है जो उन्होंने 2023 एशियन चैंपियनशिप में जीता था, इसको सिल्वर में अपग्रेड कर दिया जाएगा क्योंकि जिन्हें सिल्वर मेडल दिया था जो सेकंड नंबर पर थी फरीदा सोलिएवा उज्बेकिस्तान की, ये डोप टेस्ट में फेल कर गई हैं। तीन साल का इन पर बैन लगा दिया गया है, तेरह सितंबर 2023 से लागू होगा। और प्रोहिबिट सब्सटेंस है एक मेल्डोनियम, ये इनकी डोपिंग में जो है पाया गया है डोप टेस्ट में। What percentage of shares in Airtel Lanka will Dialog acquire? Dialog Airtel Lanka में कितने प्रतिशत शेयरों का अधिग्रहण करेगा? सही आंसर ऑप्शन सी है हंड्रेड परसेंट। देखिए भारती एयरटेल ने एक एग्रीमेंट साइन किया है जिसके तहत जो इसका ऑपरेशन है श्रीलंका में उसे मर्ज कर देंगे ये डायलॉग के साथ। डायलॉग क्या है? श्रीलंका का लार्जेस्ट टेलीकॉम प्रोवाइडर है और सब्सिडरी है मलेशिया की एक्सिएटा ग्रुप पेरहट की। तो इस डील के तहत डायलॉग हंड्रेड परसेंट जो है एयरटेल लंका में जो इशूड शेयर है उनको एक्वायर करेगा। इन रिटर्न एयरटेल लंका जो है डायलॉग में स्टेक हासिल करेगी। Which company has partnered with PayU to enhance the cross border payment experience for Indian merchants? भारतीय व्यापारियों के लिए सीमा पार भुगतान अनुभव को बढ़ाने के लिए किस कंपनी ने पेयू के साथ साझेदारी की है? सही आंसर ऑप्शन डी है पेपल। देखिए leading online payment solutions provider PayU ने कहा है कि हमने पार्टनरशिप की है US based fintech company PayPal के साथ ताकि जो क्रॉस पेमेंट पेमेंट एक्सपीरियंस है इंडियन मर्चेंट्स का वो इनहेंस हो सके। Through this partnership, the company will leverage the PayPal ISU 2.0 checkout to offer customers a more personalized and inclusive payment experience. Which company has introduced the SKT105E electric dump truck, the first fully electric open cast mining truck? किस कंपनी ने पहला पूर्णतः electric open cast mining truck S K T one zero five E electric dump truck पेश किया है? सही आंसर ऑप्शन बी है सैनी इंडिया। देखिए सैनी इंडिया जो कि एक construction and mining equipment manufacturer है, इन्होंने S K T one zero five E electric dump truck launch किया है, इंट्रोड्यूस किया है, जो कि first fully electric open cast mine truck है। तो जो भी ओपन जो ओपन कास्ट माइनिंग ऑपरेशंस होते हैं वहाँ पर इस तरह के ट्रक की डिमांड रहती है और ये इलेक्ट्रिक ट्रक है, ठीक है, और सत्तर टन तक का पेलोड जो है ये उठा सकता है। With which insurance company has Jana Small Finance Bank has partnered to offer life insurance products to its customers? Jana Small Finance Bank ने अपने ग्राहकों को जीवन बीमा उत्पाद पेश करने के लिए किस बीमा कंपनी के साथ साझेदारी की है? सही आंसर ऑप्शन सी है कोटक महिंद्रा लाइफ इंश्योरेंस। देखिए जना स्मॉल फाइनेंस बैंक जिसके सीईओ अजय कमल है, हेडक्वार्टर्स बेंगलुरु कर्नाटक में है, इन्होंने Kotak Mahindra life insurance company limited के साथ पार्टनरशिप की है जिसके तहत जो इंश्योरेंस प्रोडक्ट्स हैं कोटक महिंद्रा लाइफ इंश्योरेंस के, ठीक है, वो जो बैंक के कस्टमर्स हैं उनको पेश किए जाएंगे।
साथ ही आपको जानना चाहिए बेन कैपिटल इसने 1.08% स्टेक अपने एक्सिस Bank में बेच दी है ओपन मार्केट ट्रांजैक्शन के तहत। एक्सिस Bank और शॉपर्स स्टॉप ने मिलकर एक नया को ब्रांडेड क्रेडिट कार्ड लॉन्च किया जिसका नाम है Axis Bank Shoppers Stop credit card. What is the name of the initiative recently launched by SBI Life Insurance to encourage life insurance innovation? जीवन बीमा नवाचार को प्रोत्साहित करने के लिए SBI लाइफ इंश्योरेंस द्वारा हाल ही में शुरू की गई नई पहल का नाम क्या है? सही आंसर ऑप्शन ए है आइडिएशन एक्स। देखिए life insurance, SBI life insurance ने अपना आइडिएशन एक्स इसका फर्स्ट एडिशन लॉन्च किया है। आपको बता दें एक इनोवेटिव प्लेटफॉर्म है जिसका मकसद है जो बिजनेस स्कूल्स होते हैं या वहाँ से जो यंग टैलेंट्स होते हैं उनको एक तरह का चैलेंज दिया जाए या फिर उनसे कुछ सुझाव लिए जाएं कि जो इंश्योरेंस इंडस्ट्री है, ठीक है, इसको और किस तरह से बेहतर बनाया जाए, किस तरह के लोगों की जो नीड है उसके हिसाब से कुछ इंश्योरेंस सॉल्यूशंस या प्रोडक्ट्स हम बना सकते हैं। तो ये जो प्लेटफॉर्म है यहाँ पर वो अपनी जो भी डिटेल्स हैं सबमिट कर सकते हैं। Which organization collaborated with Women's World Banking to extend the Prayas scheme to self-help group individual women through cluster level federations? Cluster स्तर संघों के माध्यम से SHG व्यक्तिगत महिलाओं तक प्रयास योजना का विस्तार करने के लिए किस संगठन ने महिला विश्व बैंकिंग के साथ सहयोग किया? सही आंसर ऑप्शन बी है सिडबी। देखिए small industries development bank of India यानी कि सिडबी ने विमेंस वर्ल्ड बैंकिंग के साथ मिलकर एक एमओयू साइन किया है। किसके साथ? जीविका, Bihar state rural livelihoods mission और उमेद महाराष्ट्र SRLM के साथ, जिसके तहत जो प्रयास स्कीम है उसको self help group individual women तक जो है एक्सटेंड किया जाएगा through cluster level federation. Prayas scheme आपको जाना चाहिए सिडबी से संबंधित है, डायरेक्ट क्वेश्चन बनता है। प्रयास स्कीम सिडबी से संबंधित है और इसका मकसद क्या है, जो माइक्रो एंटरप्रेन्योर्स हैं, माइक्रो एंटरप्राइजेज हैं, उनको क्रेडिट प्रोवाइड कराना। This partnership will help in unlocking the potential of cluster level federation and will establish a new and scalable credit distribution ecosystem. तो सिडबी जो है पायलट फेज में जो है तीस से पैंतीस से चालीस जो क्लस्टर लेवल फेडरेशन हैं उनके साथ पार्टनरशिप करेगा बिहार और महाराष्ट्र में और लगभग दो लाख रुपए तक के क्रेडिट प्रोवाइड कराएगा पचास हज़ार वुमेन एंटरप्रेन्योर्स को। सिडबी के सीएमडी आप सभी जानते ही हैं, शिवा सुब्र, शिवा सुब्रमण्यम रमन है। According to the UNFPA's State of World Population 2024 report, what is India's estimated population? UNFPA की विश्व जनसंख्या की स्थिति 2024 रिपोर्ट के अनुसार भारत की अनुमानित जनसंख्या कितनी है? सही आंसर ऑप्शन सी है 1.44 बिलियन।
देखिए इंडिया की जो पॉपुलेशन है ये 1.44 बिलियन है, यानी कि 144 करोड़ है, और 24% जो है इसमें 0 से 14 की जो एज के हैं वो है, ऐसा कहा है यूएनएफपीए ने। तो यूएनएफपीए यानी कि यूनाइटेड नेशंस पॉपुलेशन फंड, इनकी जो स्टेट ऑफ वर्ल्ड पॉपुलेशन 2024 रिपोर्ट है जिसका टाइटल रहा interwoven lives threads of hope ending inequalities in sexual and reproductive health and rights. इसमें कहा है इंडिया की जो पॉपुलेशन है ये सत्तर, सतहत्तर सालों में दुगनी हो जाएगी और 1.44 बिलियन पॉपुलेशन के साथ भारत पूरे दे-, पूरे वर्ल्ड में पहले नंबर पर है। फिर चाइना आता है 1.425 बिलियन पॉपुलेशन के साथ। इंडिया की जो पॉपुलेशन है वो जो लास्ट सेंसस कंडक्ट की गई थी 2011 में, उसमें 1.21 बिलियन थी। इसमें ये भी कहा है कि जो चौन-, 24% जो इंडिया की पॉपुलेशन है वो 0 से 14 साल के बीच की है और 17% 10 से 19 साल की है। तो चाइल्ड मैरिज परसेंटेज है इंडिया में ये, अ, 23, अ, प्रतिशत रहा है 2006 से 2023 के बीच में। 10 से 24 की एज के जो लोग हैं वो 26% हैं, 15 से 64 तक की एज के ग्रुप 68% है। 7% जो इंडिया की पॉपुलेशन है वो 65 साल या इससे ज़्यादा की है, जिसमें कि जो पुरुष हैं उनकी लाइफ एक्सपेक्टेंसी 71 ईयर है, 71 साल है और महिला की 74 साल है। प्री असाइनमेंट क्वेश्चंस के आंसर देख लेते हैं। Where is Mount Etna? Sicily, Italy. What is the theme of World Heritage Day 2024? Discover and experience diversity. Uttar Pradesh gets first glass skywalk bridge in Tulsi Sabri waterfall in Chitrakoot. Which team broke its own record of the highest team score in IPL history? Sunrisers Hyderabad 287. India's second ever installation of artificial reefs after Pondicherry to boost marine life is being deployed in Worli Koliwada, Mumbai. आप में से कई स्टूडेंट्स ने बिल्कुल सही आंसर किया है। इसी तरह से पार्टिसिपेट करते रहिए। चलिए आज के असाइनमेंट क्वेश्चन देखते हैं। When is the World Art Day celebrated? 16th World Future Energy Summit held in which city? Who is the author of the book titled Idea of Democracy? Which tribe in Arunachal Pradesh celebrates Longte Festival? ISRO Chairman S. Somanath announced that the country aims to achieve debris-free space mission by which year? तो इन पांचों क्वेश्चंस के आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देने हैं। यदि एक क्वेश्चन का आंसर भी आपको आता है तो भी आप कमेंट बॉक्स में अवश्य दीजिएगा। ज़्यादा से ज़्यादा संख्या पार्टिसिपेट करने की कोशिश क्या कीजिए, यही आपसे रिक्वेस्ट है। साथ ही current affairs funda को आप टेलीग्राम पर जरूर देखिएगा, अ, जरूर ज्वाइन कीजिएगा। यहाँ पर हम रेगुलर क्विज और जो भी न्यूज़ से, जो भी जॉब से संबंधित अपडेट होते हैं वो आपके साथ शेयर करते रहते हैं, ठीक है। और डिस्कशन ग्रुप भी है हमारा टेलीग्राम पर, कोई भी अगर आपका डाउट हो वहाँ पर आप पूछ सकते हैं। दोस्तों हमारे current affairs की प्लेलिस्ट दी गई, इसको आप जरूर देखें, अपने दोस्तों के साथ, फेलो एस्पिरेंट के साथ हमारे current affairs को शेयर जरूर करें। आज का ये सेशन आपको कैसा लगा आप कमेंट बॉक्स में अवश्य बताइएगा। Thank you guys.